Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you are doing well. Guys, पाँच सौ से ज़्यादा वैकेंसीज निकल के आ रही हैं assistant professor की। तो ये किस सब्जेक्ट के लिए है, किस तरीके से अप्लाई करना है और यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली, कंप्लीट चीज़ों को कवर करेंगे। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आपको हर चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए। इससे पहले हम आगे बढ़े, मैं आपको बता दूं कि मैंने पेपर वन की जो इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज़ है UGC NET paper one की, वो मैंने आपको अवेलेबल करवाई थी, हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको मिल जाएगी। और जो कॉमर्स की इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज वो हमने कल से स्टार्ट करी है, आप इन क्लासेस को जरूर फॉलो करें, डेफिनेटली इसी भी आपको एडवांटेज मिलेगा। जितने भी पेपर वन के एवरग्रीन और इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं इनको मैं आपको यूट्यूब पर ही कवर करवा, करवाने वाला हूँ। सो मेक श्योर आप इन सीरीज को जरूर फॉलो करें और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आपको अपकमिंग वीडियोज़ के सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए गाइस, मैं आप सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि किस स्टेट की कितनी वैकेंसीज हैं। तो यहाँ पर assistant professor की जो वैकेंसीज हैं, इकोनॉमिक्स में 78 है, इंग्लिश की 58 है, जियोग्राफी 7, गुजराती 61, हिंदी 32, हिस्ट्री 19, इंडियन कल्चर है, पॉलिटिकल साइंस की 4, साइकोलॉजी की है 21, संस्कृत हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, कॉमर्स की और अकाउंटेंसी की 130 सीट्स हैं। काफ़ी ज़्यादा सीट्स अवेलेबल इस बार कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी की। आगे बढ़ते गाइस, और I think सबसे ज़्यादा कॉमर्स अकाउंट्स की ही वैकेंसीज निकली हैं। स्टेटिस्टिक्स की 18 है, होम साइंस की 11 है, होम साइंस एफएसएन की 3 है, home science textile and clothing की 2 है, होम साइंस अलग अलग देख सकते हो, अलग अलग ब्रांच की अलग अलग सीट्स यहाँ पर मेंशन है। फिजिकल एजुकेशन की 1 है, लॉ की 22 है, जर्नलिज्म की 1 है, Gujarati method 1, English method 7, social science method 5, science maths और कॉमर्स अकाउंट मेथड की 1। तो यहाँ पर टोटल 531 वैकेंसीज हैं। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या है और किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, मैं आपको कंप्लीट चीज़ों को यहाँ पर कवर करवाता हूँ। तो चलिए फटाफट से समझ लेते हैं कि वैकेंसीज कहाँ से आ रही हैं और यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। तो ये जो वैकेंसीज है वो निकल के आ रही हैं commissionerate of higher education Gujarat state, और यहाँ पर अध्यापक सहायक मतलब assistant professor की तरीके से जो है यहाँ पर आपका रिक्रूटमेंट हो रहा है। तो यहाँ पर अप्लाई करने की जो डेट है वो online application are to be accepted from twelve twelfth of September से लेकर के दो अक्टूबर तक आप यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। मैं इस वीडियो को क्रिएट कर रहा हूँ उनतीस सितंबर को, मतलब आपके पास अभी अच्छा खासा टाइम है, आप अप्लाई कर सकते हो। अभी आपके पास चार से पाँच दिन बचे हुए हैं, उनतीस के बाद तीस, एक, दो, तीन दिन बचे हुए हैं इस आज का दिन छोड़ करके, तो अप्लाई कर सकते हो। और I think हो सकता है there is possibility की डेट बढ़ जाए। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा गाइस अब हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन में आपको इंडिया का सिटीजन होना जरूरी है, मस्ट है। इसके अलावा आपके पास नेट, स्लेट या सेट या पीएचडी होनी चाहिए, तो ऐसे यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। यूजीसी ने आप सभी को बताया था इससे पहले भी कि ओनली नेट के बेस पे भी आप अप्लाई कर सकते हो रेगुलर पोस्ट के लिए। और आपके पास जो मास्टर डिग्री होगी उस मास्टर डिग्री में मिनिमम आपके 55% मार्क्स होने जरूरी हैं। So this is the minimum criteria for for the post graduation degree, आपके इतने मार्क्स होने जरूरी हैं। इसके अलावा नेट, सेट या पीएचडी होगा तो आप, आप लोग एलिजिबल हो। आप यहाँ पे देख सकते हो अलग से भी मेंशन किया हुआ है कि नेट होगा तो आप एलिजिबल हो, या गुजरात का स्लेट या सेट, अगर ओनली गुजरात का है तो आप, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, और गुजरात का नहीं है तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो पाओगे, फिर आपको नेट ही पास करना पड़ेगा।
इसके अलावा अगर आपने पीएचडी करी हुई है 2009 से पहले की आपकी पीएचडी है तो उस केस में आप नेट सेट क्वालिफाइड नहीं हो तो भी चलेगा, आप अप्लाई कर पाओगे। अगर 2009 के बाद आपने पीएचडी करी हुई है तो उस केस में नेट सेट का होना जरूरी है, कंपलसरी है। मतलब अगर आपने 2000 अभी रिसेंटली पीएचडी अपने पास करी है तो ऐसे में आपको पीएचडी के साथ साथ यूजीसी नेट क्वालिफाई करना भी कंपलसरी हो जाता है। और इसके अलावा गाइस हम अगर आप आगे देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो PhD degree of the candidate has been awarded in regular mode only. तो अगर आपने पार्ट टाइम पीएचडी करी है तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो, आपको रेगुलर डिग्री ही यहाँ पर जो है आपको क्वालिफिकेशन में एलिजिबल करवाती है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हुए देख लेते हैं कि यहाँ पर जो मेरिट है किस तरीके से बनेगी और फीस जो है यहाँ पर क्या रहने वाली है। तो दोनों चीज़ों को कवर करते हैं फटाफट से। यहाँ पर अगर हम बात करें पे स्केल की, तो जो पे स्केल है वो स्टार्टिंग के जो फाइव ईयर्स तक पे स्केल रहेगा वो रहेगा forty thousand one hundred seventy six, इतना ही आपका पे स्केल स्टार्टिंग के फाइव ईयर्स तक आपको ये पे मिलेगा। देन उसके बाद जब आपकी रेगुलर पोस्ट हो जाएगी देन उसके बाद आपको जो यूजीसी का पे स्केल है वो जो गवर्नमेंट की तरफ से पे स्केल होता है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो ये फिक्स सैलरी रहेगी स्टार्टिंग के फाइव ईयर्स तक, उसके बाद आप आपकी जो पे स्केल है वो बढ़ जाएगा। नेक्स्ट आपका मेरिट किस तरीके से बनेगी तो आप देख सकते हो ग्रेजुएशन में अगर आपके एट्टी परसेंट अबव है तो ट्वेंटी वन मार्क्स मिलेंगे आपको, और सिक्सटी से एट्टी परसेंट के बीच में तो नाइनटीन मिलेंगे, फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में है तो फिफ्टी फाइव से सिक्सटी के बीच में है तो सिक्सटीन मिलेंगे, और उससे कम है तो इतने मिलेंगे। ऐसे ही पोस्ट ग्रेजुएशन में आपको मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है, एमफिल का भी गिवन है, और पीएचडी का देखिए तो पच्चीस पॉइंट मिलेंगे, नेट विद जेआरएफ है तो टेन, ओनली नेट नेट है तो एट मार्क्स, सेट और स्लेट है तो फाइव मार्क्स, रिसर्च पब्लिकेशन के दो मार्क्स मिलते हैं सभी रिसर्च रिसर्च पेपर के, और मैक्सिमम तीन रिसर्च पेपर तक यहाँ पर आपको काउंट किए जाते हैं। इसके अलावा आपको अगर एक्सपीरियंस है टीचिंग का तो आपको टू मार्क्स मिलेंगे सभी ईयर के, और टेन मार्क्स तक मैक्सिमम मिल सकते हैं। लेकिन याद रखें कि आपका पे स्केल जो है वो यूजीसी वाला होना चाहिए, जहाँ पे अभी आपने टीचिंग करी है। कोई प्राइवेट कॉलेज में टीचिंग करी है तो उसका काउंट नहीं होता है, लेकिन वहाँ पर अगर यूजीसी का पे स्केल फॉलो किया गया तो वहाँ पर भी काउंट हो जाएगा। और आगे अगर हम बात करें तो ये आपका आप देख सकते हो, इसको कंप्लीट चीज़ों को आप खुद भी गो थ्रू कर लेना अप्लाई करने से पहले। अब हम बात करेंगे कि यहाँ पर आपको अप्लाई कैसे करना है और यहाँ पर इंटरव्यू किस तरीके से कंडक्ट किया जाएगा। गाइज यहाँ पर जो आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के टाइम पर ही आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वही होगा, आपका टेंथ क्लास की मार्कशीट देखते हैं ताकि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको वो लोग क्या वेरीफाई कर सकें। इसके अलावा ग्रेजुएशन हो गया, पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया और यूजीसी नेट या पीएचडी हो गया, या जो भी आपने रिसर्च पेपर लिखे हैं उन चीज़ों को लेकर के आपको प्रेजेंट होना होता है। इन चीज़ों को आपका आपको जो वेरिफिकेशन होता है वहीं पे किया जाता है। इसके अलावा अगर आपकी कोई कास्ट है like S C S T O B C category से बिलोंग करते हो तो वो सर्टिफिकेट भी होना at the time of interview होना जरूरी है। और गाइस अगर हम बात करें यहाँ पर कि किस तरीके से रिक्रूटमेंट किया जाएगा तो यहाँ पर ओनली इंटरव्यू लिया जा रहा है। So all the candidates have to remain present on the time of at the place decided for verification of application and oral interview at her his or her expense without fail. तो यहाँ पे आपको खुद के ही एक्सपेंस यानी खुद से ही खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है आपको प्रेजेंट होने की। इसके अलावा यहाँ पे आपको बोला गया था cut off marks for general category candidates will be fifty while for reserve category will be forty five. Kindly note that the candidates below the above mention merit marks will not be called for the document verification. तो मिनिमम इतने मार्क्स तो आपके होने ही चाहिए जो आपको ऊपर मेरिट लिस्ट मैंने बताई है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको अप्लाई करना है। उससे कम मार्क्स बने तो आप अप्लाई मत करना।
आई थिंक इतने मार्क्स तो बन ही जाने चाहिए अगर आपने अच्छे से मार्क्स स्कोर किया है ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन में और नेट क्वालिफाई किया हुआ है। तो ये आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया गाइस यहाँ पर रहने वाला है। आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं। अब देखो, अप्लाई करने से पहले एक बार खुद से भी आपको सारी चीज़ें चेक कर लेनी है, बिकॉज कई बार क्या होता है कुछ चीज़ें हमसे रह जाती हैं, तो इसलिए आपको खुद से भी चीज़ें चेक कर लेनी है अप्लाई करने से पहले। फीस जो है अप्लाई करने की वो 500 रहेगी जनरल कैटेगरी की, और S C S T O B C की यहाँ पर दो सौ रुपये रहने वाली है, ठीक है। नहीं, सॉरी, एस सी एस टी की रहने वाली है, बाकी जनरल की और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की ये जो फीस है वो आपकी रहने वाली है 500। और इसके अलावा गाइस आपको अप्लाई कैसे करना है मैं आपको ये भी चीज़ें समझा देता हूँ एक बार। तो चलिए गाइस एक बार गो थ्रू कर लेते हैं। देखो जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसी पे आपको आना है। ये है commissionerate of higher education Gujarat, ऐसे लिख करके आप गूगल पे सर्च करोगे तो आ जाएगी। वैसे इसका लिंक भी दे दूंगा मैं इस वीडियो के description box and comment box में भी पिन कर दूंगा। अगर आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा इस जगह पर लॉगिन वाला ऑप्शन, और यहाँ पर आपको अप्लाई करने का जो है लिंक आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर जैसे आप लॉगिन वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई वेबसाइट ओपन होकर के आ जाएगी। मैं आपको बस दिखा देता हूँ, समझा देता हूँ एक बार। इस तरीके से आपके सामने एक पोर्टल आएगा जिसमें आपको email ID, subject for application, password पूछा जाएगा। लेकिन क्योंकि हमने अभी तक रजिस्टर नहीं किया तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है फॉर न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। तो आपको बिल्कुल नए तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है, तो आपको इस रेड वाले लिंक पे क्लिक करना है नीचे की तरफ। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे आपसे डिटेल्स मांगना स्टार्ट कर दी जाएंगी। देन उसके बाद आपको रजिस्टर कर देना। रजिस्टर करने के बाद गो टू लॉगिन करेंगे, देन उसके बाद जो है आपका आगे का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। आई होप आपको लॉगिन करने का प्रोसेस समझ में आ गया है। इसके अलावा अगर आप ugc NET की तैयारी कर रहे हो और अभी तक आपने अभी तक आपने ugc NET या सेट क्वालिफाई नहीं किया है तो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करने का एक ही तरीका है कि आप एग्जाम टारगेटेड स्टडी करो। और यहाँ पर UGC NET paper 1, commerce, management and political science की तैयारी हम आपको एग्जाम टारगेटेड करवा रहे हैं। 28 और 29 सितंबर ये दो दिन आपको डिस्काउंट ऑफर दिया जा रहा था, तो आप इस डिस्काउंट ऑफर को अवेल कर सकते हो। फ्लैट 10% डिस्काउंट मिल रहा था आपको। आपको सिंपली कूपन कोड अप्लाई करना है exam ten, exam ten before buy option. जैसे इस कूपन कोड को अप्लाई करेंगे फीस ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या कुछ मिलेगा इन कोर्सेज में, आपको कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम में। एनटीए क्वेश्चन आस्किंग पैटर्न चीज़ों को हमने कवर किया हुआ है। 100 मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करने के लिए पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स है जिनको डाउनलोड करके आप मल्टीपल टाइम रिवीजन कर सकते हो। इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए सिंपली गूगल प्ले स्टोर से आपको UGC NET mentor app install करनी है। अगर आप iOS यूजर हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के description box and comment box में देखने को मिल जाएगा। So thank you so much for watching this video. Share this video with all NET aspirants and subscribe for UGC update and assistant professor job updates. Guys, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में. Till then keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.